नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeepsingh। Karnataka विधानसभा का चुनाव जिस तरह से प्रधानमंत्री narendramodi और केंद्रीय गृह मंत्री amitshah कैंपेन कर रहे हैं, उसको देखकर आपको कुछ याद आता है? मुझे तो याद आता है। मुझे याद आता है 2017 का, 2017 का गुजरात विधानसभा का चुनाव। जितनी ताकत से गुजरात विधानसभा के उस चुनाव में दोनों नेता लगे थे, उसी तरह का कुछ नज़ारा कर्नाटक में दिखाई दे रहा है। तो गुजरात में ऐसी क्या स्थिति थी जिसकी वजह से इतनी मेहनत करनी पड़ रही थी? गुजरात में तीन साल हो गए थे, तीन साढ़े तीन साल प्रधानमंत्री narendramodi को छोड़कर गए हुए गुजरात, यानी मुख्यमंत्री का पद छोड़कर प्रधानमंत्री बने हुए। आनंदीबेन पटेल को मुख्यमंत्री बनाया, बुरी तरह से फेल हो गई। पाटीदारों का आंदोलन हुआ। बीजेपी का जो कोर वोट है गुजरात में, वो पाटीदार हैं, यानी पटेल समुदाय के लोग, उनमें भयंकर नाराज़गी थी। आंदोलन हुआ आरक्षण को लेकर, हार्दिक पटेल उसके नेता के रूप में उभरे। आंदोलन हिंसक हो गया, उसके बाद पुलिस को गोली चलानी पड़ी, गोलीबारी में लोग मारे गए, उससे नाराज़गी और बढ़ गई। उसके अलावा 2016 नवंबर में ही हो चुकी थी नोटबंदी और फिर जीएसटी। जीएसटी, नोटबंदी, पाटीदार आंदोलन, आनंदीबेन का इस्तीफा, उनकी नाकामी, ये सब मिलाकर ऐंटी इनकम्बेंसी की ऐसी हवा बनी थी कि किसी को उम्मीद नहीं लग रही थी कि भारतीय जनता पार्टी ये चुनाव जीत सकती है। और कांग्रेस पिछले तीन दशक में ऐसा लग रहा था कि पूरे तन मन धन से ये गुजरात का चुनाव लड़ रही है पहली बार, और पूरी ताकत लगा दी थी कि किसी भी हालत में जीतना है। पूरा जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम था वो लगा हुआ था कि किसी भी तरह से मोदी को हराना है। उस चुनाव को बनाया जा रहा था मोदी वर्सेस rahulgandhi, और ये बताने की कोशिश हो रही थी इस चुनाव में कि अगर ये चुनाव कांग्रेस जीतती है तो इसका मतलब ये होगा कि मोदी पर rahulgandhi की जीत हुई है। विधानसभा चुनाव की बजाय उसको नेशनल चुनाव के पर्सपेक्टिव में दिखाने की कोशिश हो रही थी कि उसका असर भी राष्ट्रीय होगा और वो, वो निश्चित रूप से एक राष्ट्रीय फलक पर चुनाव है, लेकिन वो भले ही वो विधानसभा का चुनाव हो। इसी उम्मीद में कांग्रेस पार्टी को पूरी उम्मीद थी कि वो चुनाव जीत रही है। इस उम्मीद में rahulgandhi पहली बार तैयार हुए।
कि वो पार्टी के अध्यक्ष का पद संभाल लेंगे। और उनको गुजरात विधानसभा का चुनाव नतीजा आने से कुछ दिन पहले पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया गया। योजना थी कि पार्टी अध्यक्ष बनने के बाद उनके देखिए गुजरात में इतनी बड़ी जीत हुई, मोदी को हरा कर आए हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव के लिए सेना सज जाती। वो वो जो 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 राइवलरी है दोनों पार्टियों की, वो दिखाई देने लगती। और उस, उससे लग रहा था कि जिस तरह का नतीजा आने की उम्मीद कांग्रेस पार्टी को लग रही थी और भाजपा के विरोधियों को, कि ये ये चुनाव जो है वो बीजेपी बनाम कांग्रेस ही नहीं, मोदी बनाम राहुल गांधी था। और भारतीय जनता पार्टी इस बात के लिए कमर कस के बैठी थी कि किसी भी हालत में ये विधानसभा चुनाव हारना नहीं है। मोदी की बड़ी हार होती है निश्चित रूप से, अपना गृह प्रदेश प्रधानमंत्री बनने के बाद हार जाएं तो ये निश्चित रूप से बहुत बड़ा सेटबैक होता। रात दिन मेहनत की दोनों नेताओं ने। जीएसटी से जो नाराज़ थे लोग उनको मनाया, नोटबंदी से जिनका नुकसान हुआ था उनको मनाया, उसके अलावा पाटीदार आंदोलन का जो डैमेज हुआ था उस डैमेज को कंट्रोल करने की कोशिश की। उसके अलावा तीन नेता उभर रहे थे। उस समय लग रहा था कि ये तीनों नेता, ये युवा नेता जो है वो बहुत जल्दी ही राष्ट्रीय फलक पर दिखाई देंगे, ये राष्ट्रीय नेता बनने वाले हैं। हार्दिक पटेल पाटीदारों के नेता, उनके नेता के रूप में उभरे थे, आंदोलन को लीड कर रहे थे। अल्पेश ठाकुर जो है वो पिछड़ों के नेता के रूप में, और जिग्नेश मेवाणी दलितों के नेता के रूप में। और तीनों में एक तालमेल था, तीनों बीजेपी के खिलाफ थे, भले ही अलग-अलग मंच से रहे हों, लेकिन तीनों भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ थे और तीनों का इस्तेमाल कांग्रेस पार्टी कर रही थी और वो इस्तेमाल होने के लिए पूरी तरह से तैयार भी थे। ये माहौल था गुजरात में 2017 में, जब लग रहा था कि बीजेपी के हाथ से बाजी जो है निकल चुकी है। ऐसे में मोदी ने इतनी बड़ी ऐंटी इनकम्बेंसी का किस तरह से मुकाबला किया, ये अपने आप में एक अध्ययन का विषय है चुनाव विश्लेषकों के लिए, चुनाव के से संबंधित जो सेफोलॉजी जो लोग करते हैं उनके लिए भी, कि कैसे ऐंटी इनकम्बेंसी को मात दी जा सकती है और इतनी विपरीत परिस्थितियों में कैसे चुनाव जीता जा सकता है, यानी हार के मुंह से जीत को छीन कर लाए, दूसरी तरफ कांग्रेस जीत के मुंह से हार को छीन के ले आई। ये फर्क था दोनों पार्टियों में उस समय। तो गुजरात का चुनाव इसलिए भी प्रतिष्ठा का था कि वो प्रधानमंत्री का अपना गृह प्रदेश था और ये नहीं चाहती थी बीजेपी की किसी भी हालत में गुजरात में कांग्रेस का रिवाइवल हो, क्योंकि गुजरात में कांग्रेस के रिवाइवल का मतलब था पूरे देश में हवा बनती कांग्रेस पार्टी की, कि मोदी के प्रदेश में मोदी को हरा कर आए। यही नहीं होने देना चाहते थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और amitshah, और नहीं होने दिया।
और उसके लिए कोई बेमानी नहीं की। जनतांत्रिक तरीके से, पारदर्शी तरीके से चुनाव लड़ा और जीता। अपनी ताकत पर भरोसा था, अपने जनाधार पर भरोसा था, अपने लोग जो समर्थक थे उन पर भरोसा था। आखिर में परिस्थिति ये बनी कि जहाँ लग रहा था कि कांग्रेस जीत जाएगी, वहाँ भी लोगों ने कहा, जो बीजेपी को वोट देते रहे थे और ये लग रहा था कि इस बार नहीं देंगे, उन्होंने कहा जब हम पोलिंग बूथ में गए तो हमसे कमल के अलावा और कोई बटन दबाया नहीं गया। तो ये कमिटमेंट है, ये कमिटमेंट था विचारधारा का। गुजरात में जो लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़े थे और जुड़े हैं, उन, उसमें बहुत बड़ा हिस्सा है विचारधारा का। वैचारिक आधार पर वो जुड़े हैं, इसलिए वो जुड़ाव बड़ा गहरा है, जल्दी टूटता नहीं है। 2017 की ऐंटी इनकम्बेंसी की आंधी भी उसको तोड़ नहीं पाई। अब जरा आ जाइए कर्नाटक में। कर्नाटक और गुजरात बिल्कुल अलग-अलग हैं। मैं ये बात पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि दोनों की कई पैमानों पर तुलना नहीं हो सकती। कर्नाटक में बीजेपी का जो जनाधार है वो कुछ हिस्सों को छोड़कर वैचारिक आधार पर खड़ा नहीं है। वो नेतृत्व के आधार पर, जातीय समीकरण के आधार पर और सरकार के कामकाज के आधार पर बना हुआ समीकरण है, जो टूट भी सकता है। वो उतना मजबूत नहीं है जिस तरह से गुजरात में है। लेकिन कर्नाटक में फिर क्यों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री amitshah इतनी ताकत लगा रहे हैं? अगर कर्नाटक विधानसभा का चुनाव कांग्रेस जीत भी जाए तो क्या होगा? 2018 में चुनाव नहीं जीती थी कांग्रेस, हार गई थी, फिर भी सरकार बनाई जेडीएस के साथ मिलकर, बीजेपी सरकार नहीं बनाई, उसके बावजूद लोकसभा के चुनाव में बहुत अच्छा किया। 28 में से 25 प्लस एक सीटें, 26 सीटें जीत गए। तो इसलिए लोकसभा चुनाव को लेकर तो ऐसी कोई चिंता है नहीं। लोकसभा चुनाव का गणित बिल्कुल अलग हो जाता है जब प्रधानमंत्री अपने लिए वोट मांगने जाते हैं। तो कर्नाटक में अगर विधानसभा का चुनाव बीजेपी हार जाए तब भी उसके लोकसभा की परफॉर्मेंस पर कोई असर नहीं पड़ने वाला। फिर सवाल उठता है कि इतनी ताकत क्यों लगा रहे हैं, इतना जोर क्यों लगा रहे हैं? प्रधानमंत्री एक दिन में तीन तीन चार चार रैलियां क्यों कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं? रविवार को उन्होंने तीन रैलियां की और एक रोड शो भी किया। तो जिस तरह से, और पूरी पार्टी लगी हुई है, पूरी पार्टी मशीनरी लगी हुई है कि इस ऐंटी इनकम्बेंसी को प्रो इनकम्बेंसी में बदल देना है। ये ताकत, ये संगठन की ताकत, ये विचारधारा की ताकत इस समय इस देश में केवल बीजेपी के पास है। तो इसलिए इसलिए जो है ये असंभव नहीं है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो। हमने देखा ये छत्तीसगढ़ में नहीं हो पाया, ये राजस्थान में नहीं हो पाया, कुछ हद तक मध्य प्रदेश में नहीं हो पाया, झारखंड में नहीं हो पाया।
और अभी हाल ही में जो है हिमाचल प्रदेश में नहीं हो पाया, तमाम ताकत लगाने के बावजूद। लेकिन इन राज्यों में प्रधानमंत्री ने जितनी ताकत लगाई थी उसकी तुलना कर्नाटक के में जो ताकत लगा रहे हैं उससे नहीं की जा सकती। उसकी तुलना सिर्फ गुजरात में उन्होंने जो ताकत लगाई थी उसी से की जा सकती है। तो अब मैं फिर से सवाल कर रहा हूँ, वही सवाल कि ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि बीजेपी को लगता है कि अगर कर्नाटक जीत गई कांग्रेस पार्टी तो उसको खड़े होने की जगह मिल जाएगी। बीजेपी कांग्रेस को खड़े होने की जगह भी नहीं देना चाहती। उसको मालूम है कि इस समय उसके पास छत्तीसगढ़ के रूप में एक एटीएम है जहां से पार्टी के लिए पैसा आ रहा है लगातार निर्बाध गति से। अगर कर्नाटक जीत गई तो एक और राज्य हो जाएगा, एक और एटीएम खुल जाएगा, जो बार-बार बीजेपी के नेता गृह मंत्री amitshah से लेकर जेपी नड्डा और तमाम नेता सब लोग कह रहे हैं और प्रधानमंत्री पहले से कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी कर्नाटक को एटीएम की तरह इस्तेमाल करती है। तो ये एटीएम कांग्रेस के हाथ में नहीं जाने देना चाहते, नहीं चाहते कि कांग्रेस के पास संसाधन और ज़्यादा हों। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर कर्नाटक में बीजेपी जीतती है तो कांग्रेस पार्टी इसको पेश करेगी कि rahulgandhi की जो यात्रा थी, भारत जोड़ो यात्रा, उसका असर है। आप याद कीजिए 2017 में गुजरात हारने के बाद क्या हुआ था। गुजरात हारने के बाद फिर लोकसभा हारे, मध्य प्रदेश में जीतकर भी हार गए, राजस्थान में सरकार बन गई, छत्तीसगढ़ में सरकार बन गई, कर्नाटक में सरकार बनी थी वो भी गिर गई और rahulgandhi ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। इतना बड़ा झटका था कि उसके बाद आज तक स्थिति यह है कि rahulgandhi ये हिम्मत, ये साहस नहीं जुटा पा रहे हैं कि अपनी पार्टी की ओर से अपने को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करवा सके। इसका साहस नहीं जुटा पा रहे हैं। वो 2017 और 2019 की हार का नतीजा है। 2017 में अगर गुजरात जीत गई होती कांग्रेस तो शायद इतना बड़ा सेटबैक नहीं लगता, शायद कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद से rahulgandhi ने इस्तीफा नहीं दिया होता 2019 की हार के बावजूद। हालांकि गुलाम नबी आज़ाद कहते हैं कि जिस वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया वो बड़ा शर्मनाक है, बताने लायक नहीं है, उन्होंने बताया नहीं। वो कभी न कभी तो सामने आएगा तो पता चलेगा असली वजह क्या थी। लेकिन ये, ये, ये जो है, ये दो नतीजे, चुनाव नतीजे निश्चित रूप से उनका असर था, वो आज भी है कांग्रेस पार्टी पर। कर्नाटक की क्या स्थिति है अभी बीजेपी के लिए? ऐंटी इनकम्बेंसी है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। सरकार के कामकाज से लोग बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं। एक तो बड़ी अस्थिरता रही, स्पष्ट जनादेश नहीं मिला था, जोड़ तोड़ करके सरकार बनाई गई। पहले येदियुरप्पा बने मुख्यमंत्री, उसके बाद उनको हटाकर फिर बसवराज बोम्मई को बनाया गया।
और उसके बाद भी मंत्रिमंडल का विस्तार भी आखिर तक नहीं कर पाए बसवराज बोम्मई, ये स्थिति थी। और चुनाव से ठीक पहले जगदीश शेट्टार ने बगावत कर दी, छोड़कर कांग्रेस में चले गए। लक्ष्मण सावदी, ये फॉर्मर सीएम और डिप्टी सीएम रह चुके हैं, ये छोड़कर, और दोनों लिंगायत समुदाय से। लेकिन फ़र्क ये है कि जिस तरह से 2017 में पटेल समुदाय नाराज़ था, पाटीदार नाराज़ थे भारतीय जनता पार्टी से, उस तरह से लिंगायत समुदाय नाराज़ नहीं है बिल्कुल। लिंगायत समुदाय अब भी चट्टान की तरह भारतीय जनता पार्टी के साथ है। तो उसका जो कोर वोट है उस, उस उसमें कोई क्षरण नहीं हुआ है, उस, उसमें कोई टूटन नहीं हुई है। एक बात। उसके अलावा कई नए सामाजिक समीकरण बनाने की बीजेपी ने कोशिश की है, जिसका जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूँ। एक दो वाक्य में फिर से दोहरा देता हूँ। जिस तरह से आदिवासियों का आरक्षण बढ़ाया, दलितों का आरक्षण बढ़ाया, वोकालिगा का आरक्षण बढ़ाया, लिंगायत का आरक्षण बढ़ाया और चार फीसदी जो मुस्लिम आरक्षण था उसको ख़त्म किया। ये ये सब जो ये बदलाव, सामाजिक बदलाव किए हैं, इस तरह का अवसर गुजरात में बीजेपी के पास नहीं था। दूसरी बात, गुजरात में जिस ताकत से कांग्रेस पार्टी लड़ी थी उस ताकत से लड़ने की स्थिति में नहीं है। dkshivakumar और siddaramaiah के बीच की प्रतिद्वंदिता जो है वो कांग्रेस पार्टी के चुनाव नतीजे पर निश्चित असर डालेगी। कितना डालेगी पता नहीं, लेकिन डालेगी इतना तय है। तो कांग्रेस के खेमे में उस तरह की मजबूती नहीं है जैसे गुजरात में दिखाई दे रही थी, और बीजेपी का खेमा उतना कमज़ोर नहीं है जैसा गुजरात में दिखाई दे रहा था उस समय। इसलिए प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को लगता है कि उनकी हैवी लिफ्टिंग से इस चुनाव को जीता जा सकता है, और जीता जा सकता है तो उसके लिए आखिरी दम तक कोशिश करना है। भारतीय जनता पार्टी पिछले नौ साल से इस सिद्धांत पर चलती है कि हर चुनाव जीतना है, हार जाएं वो अलग बात है, लेकिन चुनाव लड़ते हैं जीतने के लिए और पूरी ताकत से जीतने के लिए लड़ते हैं। और कर्नाटक के बाद जो चुनाव होने वाले हैं चार राज्यों में, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना, इनमें से छत्तीसगढ़ को छोड़कर बाकी तीनों राज्यों में कांग्रेस के जीतने की कोई संभावना नज़र नहीं आ रही। इसलिए कर्नाटक अगर वो हारती है तो उसका जो सेटबैक होगा, उसका जो सदमा होगा, वो अगले चार विधानसभा चुनाव तक जारी रहेगा और उसका जो है क्यूमुलेटिव असर जो है लोकसभा चुनाव पर दिखाई देगा। उसके अलावा तात्कालिक रूप से ये जो विपक्षी एकता की कोशिशें हो रही हैं उसमें कांग्रेस का पक्ष और ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा, कांग्रेस की बार्गेनिंग पावर और ज़्यादा कम हो जाएगी। कांग्रेस जो है दूसरे दलों से समझौता करने में ज़्यादा सीटों, अगर मान लीजिए कि समझौता होता है तो और ज़्यादा सीटें लेने में सक्षम नहीं होगी। तो विपक्षी एकता का जो माहौल है वो और ज़्यादा अनिश्चित हो जाएगा। तो भारतीय जनता पार्टी की नज़र में कर्नाटक के चुनाव का पूरी राष्ट्रीय राजनीति से नाता है।
और ख़ास तौर से कांग्रेस से। कांग्रेस की को किसी भी हालत में खड़े होने की जगह नहीं देना चाहती बीजेपी। हिमाचल में मिल गई थोड़ी सी लापरवाही के कारण, वो गलती बीजेपी कर्नाटक में नहीं दोहराना चाहती है। इसलिए आप देखेंगे कि प्रधानमंत्री इतनी ताकत लगा रहे हैं और मुझे लगता है कि जिस तरह से वो कैंपेन कर रहे हैं, जिस तरह से पार्टी की पूरी मशीनरी लगी हुई है, उसमें अगर भारतीय जनता पार्टी की जीत हो जाए तो कोई आश्चर्यजनक बात नहीं होगी। लेकिन अभी तक जो सर्वे आ रहे हैं, जो ओपिनियन पोल आ रहे हैं, उन सब में एक, एक, एक दिशा दिख रही है वो कि हंग असेंबली आ सकती है। उसकी वजह है कि देवराज अर्स के बाद दोबारा कोई जो है सत्ता में लगातार दो बार आया नहीं है। पूर्ण बहुमत की सरकार जो है 89 के बाद पहली बार 2013 में बनी थी siddaramaiah की, वो भी इस वजह से बन पाई कि येदियुरप्पा ने बीजेपी से अलग होकर अलग पार्टी बना ली थी, अपनी पार्टी बना ली थी और चुनाव लड़े थे। बीजेपी का बहुत बड़ा नुकसान किया था। तो वो, वो जो डिवीज़न हुआ बीजेपी की वोटों में, उसका फ़ायदा मिला कांग्रेस पार्टी को 2013 में। लेकिन जैसे ही येदियुरप्पा वापस आए 2018 में, वो बाजी पलट गई, बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी। तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी से पूर्ण बहुमत की ओर, ये बीजेपी की सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा है कर्नाटक में। क्या इस बार पूरी होगी? 13 मई को पता चलेगा। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।